वेल्कम बैक समाजिक बिग्यान अर्थ सास्त्र प्लास नाइन्थ कारपाच्टक चौबिश टू सितंबर टूथाउजन टूटिवन उप विशय है पालंपूर गाओं की कहानी दो तो स्टार्ट करते हैं पालंपूर गाओं की कहानी दो फर्स्ट कोश्चन इसका अंसर है इसका अंसर है उत्पादन का उत्देश ऐसी वस्तुव सिवाओं का निर्मार करना जिसकी हमें आव शक्ता है फर्स्ट कोश्चन का अंसर सेकंड कोश्चन उत्पादन के सभी करकों के नाम बताई हूँ तो इसके उत्पादन के सभी करकों के नाम यह पर लिखी हुए तो बता तो हो गए भूमी श्रम पुंजी यह सब हो गए तो मैं आम को आणसा दिखाऊ पादन के चार मुख्य कारक होते हैं भूमी श्रम पुंजी यह चार मुख्य कारक हैं चार मुख्य कारक अब से थर्ड़ कोश्चन थर्ड़ कोश्चन उद्धपादन के कारको में से कौन सा कारक सबसे महतपूड है और क्यूँ उद्धव कोश्चन थर्ड़ कारक है उद्धम क्योंकि इसमें ग्यान और उद्धव की आशकता होती है जो मनुष्य के द्वारा ही हो सकता है और बिना मनुष्य के कोई भी उत्पादन का कारे संभो नहीं है तो अगला फूर्थ कोश्चन है पालमपूर में की जाने वाली किनी तीन गैर क्रिशी क्रियाओं के नाम दाइए पालमपूर में की जाने वाली गैर क्रिशी क्रिया ने में लिखी था लगुस थरिये विनिर्माड डेरी परिवाहन यह है फूर्थ कोश्चन आज़ा कोश्चन करते हैं फिप्ट कोश्चन है उत्पादन क्रियाओं के लिए किन किन उत्पादन क्रियाओं के लिए विविन संसादनों कि आशक्ता होती है आशक्ता होती है जैसे प्राकरतिक संसादन मानो निर्मिस वस्तुए मानो प्रयाश मृदार आदी यह हुआ फिप्ट कोश्चन का आशक्ता तो आज की वर्क्षिट कम्प्लीट होती है चैनल को लाइक शेर को सब्सक्राइब करिए थैंक